Hello and welcome to loveneeshsirkiclass। आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 22 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है विज्ञान विषय से और इसमें आज हम समझेंगे भोजन के घटक के बारे में। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो आज इस पाठ के अंतर्गत सबसे पहले हम समझेंगे भोजन को, जिसकी ज़रूरत सभी को होती है, ना केवल इंसान को बल्कि पेड़ पौधों को और जानवरों को, यानी सभी सजीवों को भोजन की ज़रूरत होती है। होती है या नहीं होती है? तो चलिए आज इसी के बारे में ही कुछ समझते हैं। वह पदार्थ जो पौधे वृद्धि करने के लिए ग्रहण करते हैं उसे भोजन कहते हैं, जैसे पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और सूरज की रोशनी। यानी पेड़ पौधों के लिए तो भोजन क्या है? पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और सूरज की रोशनी। इसी से ही तो वो अपना भोजन बनाते हैं और फिर जीवित रह पाते हैं। तो यानी कहने का मतलब ये है कि वह पदार्थ जो पौधे अपनी वृद्धि के लिए अपने अंदर ग्रहण करते हैं उसको हम भोजन कहते हैं, और उसके उदाहरण जो पेड़ पौधों के लिए भोजन है वो हमने समझ ही लिया। फिर इंसान के लिए क्या? वह चीज़ें जो इंसान और जानवर शरीर के सभी कार्यों को करने के लिए तथा ऊर्जा और वृद्धि प्राप्त करने के लिए खाते हैं उसे भोजन कहते हैं। यानी वे सारी चीज़ें जो इंसान और जानवर अपने शरीर के सभी कार्यों को करने के लिए और ऊर्जा और अपनी, अपने आप में वृद्धि करने के लिए जो चीज़ें वो खाते हैं उसको भोजन कहते हैं। और आपने देखा होगा यहाँ तो बहुत सारी चीज़ें रखी हैं, दाल, चावल, इडली, डोसा, सब्जी, दही, है ना, ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं। तो इन सारी चीज़ों को ये हम सारे इंसान क्या करते हैं, अपनी वृद्धि के लिए, रोज़मर्रा के कामों के लिए, शरीर के जितने काम हैं उनको कार्य करने के लिए, ऊर्जा प्राप्त करने के लिए खाते हैं। खाते हैं या नहीं खाते हैं? खाते हैं ना। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं और बड़े आसान से प्रश्न उत्तर का जवाब देते हैं। बहुत आसान आसान प्रश्न है, उनके हमें उत्तर देने हैं। जैसे पहला प्रश्न है कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आपके द्वारा लिए जाने वाले सभी खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए। तो देखिए सभी खाद्य पदार्थों के नाम लिखने तो मुश्किल है, मैंने उनमें से कुछ लिखे हैं। अगर आपको लगता है कि आप इसके अलावा कुछ और भी खाते हैं तो वो भी लिख सकते हैं, वो बिल्कुल सही होगा। जैसे दूध, रोटी, सब्जी, दही, चावल, दाल, सलाद, ये तो हम खाते ही हैं। अगर आप इसके अलावा जो भी आप खाद्य पदार्थ खाते हैं जिनसे आपको आपके शरीर को स्वस्थ, आपका शरीर बिल्कुल स्वस्थ रहता है, आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है, आप उनको लिखिएगा। इसमें वो वाले फूड ना लिखें जिनसे हमें नुकसान होता है, जैसे जंक फूड, वो सब ना लिखें।
फिर अगला प्रश्न है कि अपने आसपास के अन्य सजीवों का अवलोकन करने पर उनके द्वारा लिए गए खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए। देखिए, हमारे आसपास तो सभी सजीव हैं, पेड़ पौधे भी हैं, मतलब शाकाहारी जीव भी हैं, मांसाहारी जीव भी हैं और इंसान तो है ही। जैसे जो शाकाहारी जीव होते हैं वो क्या करते हैं, वो पेड़ पौधे खाते हैं, है ना। फिर मांसाहारी जीव क्या करते हैं, अन्य पशु और कीड़े मकोड़े खाते हैं, आपने देखा भी होगा जैसे कि। और मानव क्या करता है, वही दूध, रोटी, सब्जी, दही, चावल, दाल, सलाद या दूसरे भी भोजन पदार्थ जो वो लेता है वो भी आप लिख सकते हैं। तो हमने जब अवलोकन किया तो आसपास हमें ये नजर आता है। फिर तीसरा प्रश्न है कि नीचे एक गेहूं के पौधे का चित्र दिया गया है, विभिन्न प्रकार के जीवों द्वारा खाए जाने वाले पौधों के भागों के नाम लिखिए। एक आपके लिए पहले ही कर दिया गया है और दूसरे और नाम आपको और जोड़ने। देखिए, पौधे के विभिन्न भाग कई प्रकार के जीवों द्वारा खाए जाते हैं। जैसे एक है चूहा। चूहा क्या करता है, बीज खाता है। पौधे का कौन सा भाग खाता है, बीज। बाकी आपको खुद लिखने और मैंने कोशिश की, अगर आपको भी कुछ और पता है तो आप वो भी लिख सकते हैं। जैसे गाय भैंस क्या करती हैं, वो पौधे की पत्तियां खाती हैं। तोता क्या करता है, वो पौधों के फल को खाता है, खाता है या नहीं खाता। खरगोश क्या करता है, गाजर के रूप में जड़ को खाता है, ठीक है। और तितलियां क्या करती हैं, फूल का इस्तेमाल करती हैं, फूलों से रस ग्रहण करती हैं। तो इस तरह से पौधे के सारे भाग जो है किसी न किसी जीव के द्वारा प्रयोग किए जाते हैं भोजन के रूप में। तो अब टेलीग्राम ऐप पर भी हमने अपना चैनल loveneesh sirkiclass बनाया है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से आप हमारे चैनल के साथ जुड़ गए और सारे वीडियो के लिंक्स एक साथ पाइए। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण जरूर लगवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।